में अपने बोलने से पहले अपने दल के नेताओं को धनिवाद देना चाहता हूँ आभार प्रकट करता हूँ कि उन्होंने ये सामानी चर्चा में बजट के सामानी चर्चा में मुझे बोलने का प्रथम अबसर दिया है सहाथ से ही मैं गाओं का खिसान हूँ गाओं में पैदा लिया गाओं में पला गाओं में बढ़ा किसी तरह से राजनीती के धारा में चलते चलते यहां तक मैं पहुँच गया लेकिन जब कभी मैं खाड़ा होता हूँ तो मेरी नजर वहीं रहती है चौधरी चरंसिंग जब भारत के प्रधान मंत्री बने तब ही उन्होंने मुझे एक बार कहा था कि हुकुम चन भारत का प्रधान मंत्री हूँ लेकिन दिन में एक बार मेरी नजर अपने गाउं में चली जाती है वही कच्ची दिवार, फूसका छपर, वही कच्चा कुवा, वही गाय, वही भैंस, वही बकडी वही जुआर, वही बाजरा तो जो जहां से पैदा लेके आता है, जिस संसकार में पलता है आप तो संस्कृत के भी विद्वान है अद्यक जी मनुष्य सब कुछ भूल लेगा, लेकिन जिस संसकार में पला है या बढ़ा है वो कभी भूल नहीं सकता है तो मैं तो उसी संसकार में पला हूँ, बढ़ा हूँ मैंने गोवर देखा मैंने बकडी की गिंती की मैंने भैंस की गिंती की अब संजोग से लोग सभा में आया हूँ तो वह आंकडे की गिंती करनी परती है फिस्कल डिफिसेंग डिफिसीट रेवन्यू डिफिसीट अब मेरे जैसा याद मी उसमें मुला जाता है कि बक्री गिनों कि भैस गिनों कि डिफिशित गिनों अर हम तो केबल वही खौशते हैं जैसे जुद्ध के बाद सिता माता के सजुद जितने के बाद रंका बीजय के बाद जब आनर भालू के बीच में मनी की माला बित्रित की जा रही थी तो वो सब दाने को तोड़ तोड़ के बंदर देख रहे थे सब हस पड़े पड़े लोग कि आखिरी बंदर बंदर तो है ये मालिक क्यों तोर रहा है पूछा कि तुम इस दाने को क्यों तोर रहे हो तो कहा मैं इस हर दाने में सीता राम की मुर्ती देखना चाहता हूँ और जिस दाने में सीता राम की मुर्ती नहीं हो मेरे लिए निर्थक है तो मैं तो बजट के हर पन्ना को पढ़ता हूँ तो देखता हूँ इसमें किसान कहा है इसमें मज़बूर कहा है इसमें गाओं कहा है इसमें हमारे गाव भंस के चारा दाना का कुछ है की नहीं है इसमें मेरे गाव की जो गरीब औरते हैं जो खेत में काम करती हैं पसीना बहाती हैं मिटी पानी में सरती हैं उनके सरीर से बदबू निकलता है जीवन में कभी एक बार भी उनको लक्स और कोन रिक्सोना साबून कोन यली पिस्टिक पाउडर ये छूने का देखने का अबसर नहीं मिलता है क्या उसकी दुनिया को इन्होंने देखा था मैं उन्हीं से पुछना चाहता हूं अब तो बरी-बरी बात करते हो आगे दिन पीछे गए गुरु से किया नहे तब पस्तावा होत क्या चिरिया चुग गई खेत जिस समय गांग को देखना था किसान को देखना था मजदूर को देखना था गरीब को देखना था पिछरा को देखना था दलित को देखना था गांकी सरकों को देखना था गलियों को देखना था कुआ को देखना था आपन ने बनाया एक है भारत एक है इंडिया दट इज कोल हिंदुस्तान आपने बनाया ना मैं आज भी कहता हूं अगर मेरे गाउं के किसी को उठावे आँख में पट्टी बाढ़ दें हिंदुस्तान के कहीं भी उरिशा हो बंगालों कहीं हो किसान को लावे गाउं में आख पर प कोल दे उसको लगेगा कि हम स्वर्ग में चले आए कि बैकुंठ में चले आए कि इंदरपुरी चले आए इतना का अंतर है मैं उन्हें 177 मेल बनके आया इंडिया गेर के किनारे पैदल टहल रहा था एक बड़ी गारी में एक बड़ा कुत्ता जा रहा था अपने मुह को निका नहीं था मेरे अंदर से आवाज आई कि कुत्ता कह रहा है क्या तुम गाव का किसान गड़ी में दूर पिछड़ा दलित तू क्या जनम लेके कर रहे आया है तुछ से मैं सौभा कि साली हूं देख मैं ठंड गरमगारी में बैठा हूं के खाता हूं अमलेट कटलेट खाता ह कि इस हिंदुस्तान के बरे लोगों के कुत्ते भी मुस्से अच्छी जिंदगी जी के रहे हैं और मुझे उस जिंदगी से वह बत्तर जिंदगी जिलाने वाले कोई आप राज किया आपने मैं अंदोलन किया जेल में गया जेल में सराया आज भी पुरवाःबा चलती है तो आपके पुलिस की लाथी से जो हड़ी में चोट है वो कई न कहीं दर्द करने लगता है तो मुझे में मुझे ऐसा हिसास होता है कि जिस राज में मुझे इतना कष्ट मिला था अगर मेरा बस चले तो उस राज को सदा सर्वदा के लिए हिंदुस्तान से उखार के अगायाजी में जाके पिंड़ दान कर दूँ जो फिर निकलने नपाद किया बात करते हैं साथ आप समय आकरे में नहीं जाओंगा अब जोजना आयोक की बात कर रहे थे मैं अपने गुरू डाक्टर लोहिया की बात को आपके सामने मैं दिखाना चाहूंगा मैं नहीं बोलता मुझे तो अनुने दिरिश्टी दी थी इसी लोग सभा में 6 सितंबर 1963 को एक बहस हुई थी ख्याल रखिएगा जिस बहस ने पंडित नहरू को भी हिला दिया था वो बहस थी तीन अना बना 15 है अना का लोहिया ने कहा था मैंने 27 करोड हिंदुस्तान के लिए 3 आने रोज की आमदनी कही परधान मंतरी ने 15 हाने रोज की और जोजना मं मंतरी आपस में निपट लेंगे कि दोनों में कौन साही है यह यजनारी है जोजना मंतरी और समय जो दर्शन करना चाहिये तो दरपनमाजत रहिये दरपन में लागा काई तो दरश कहां से पाई क्या बाद करते हैं साथ कि इस हिंदुस्तान में अगर किसी कामें प्रधानमंतरी जी बैठे हैं कि मैं भुकत भोगी हूं जिस रोग से मैं पीरित हूं कहीं न कहीं उस रोग से आप भी पीडी थे हैं बिरप्पा मुईली जी आप भी पिछले बर्ग से हैं मैं भी पिछले बर्ग से हूँ कादुख जाने दुखिया की कादुख जाने दुखिया माय जाके परनफटे बिमाई सोका जाने पीड पराई आपके मलकार जुन जी भी उसी दलिस समाज से है आपने समाजिक पीरा को जहला नहीं है भोगा नहीं है इस हिंदुस्तान में अगर सबसे बड़ा कारण और सबसे बड़ी चीज अगर रही है सनातन काल से तो वह हिंदुस्तान की जाती पर था उस जाती पर था के कारण क्या-क्या नहीं भोगा हमने और क्या नहीं भोगते हैं अभी अभी चुना हो रहा था सिरी नरेंद्र मोधी जी के लिए कोई कह रहा था मेरे दुकान मेरे ऑफिस के आगे उचाई की दुकान खुलबा देते हैं फुटपात पर जाओ चाई की दुक अब गए थे चुनाव लड़ने के लिए मेठी में लोग दल से नारा लगा था सरत जाद अब वापस जाओ लाठी लेके भैंस चड़ाओ करपुरी ठाकुर जैसा नाई का बेटा गरीब जिसके नेत्र तुम्हें बिहार में इतना पड़ी वरतन किया वो बिहार का मुख बंदरी बना 27% डारक्षन दिया हाई इसकुल तक फीस माप किया मिडिल इसकुल तक फीस माप किया पांचेकर से मल गुजारी माप किया और तो च्वडा लेके सैनन को लो क्या क्या नहीं सहाब हूं क्या क्या नहीं देखा हूं इस्वे इस दिल ke अंदर वो धर्द और पीडा है क्या यह लगता है क्या हिंदूस्तान के पिष्ए और दली समाज के लोगों ने अपनाद किया था कि उसमें जनम लिया किसी ने भगवान के हां दर्खास दिया था कि मुझको त्यली बना दो कुछ को लुहार बना दो मुझको कुर्मी बना दो मुझको कहार बना दो मुझको अहिड बना दो मुझको कलवार बना दो कोई दरखास देके तो नहीं आया आज बित्त मंत्री जी को धन्यबाद देखूंगा परधान मंत्री को कि उन्होंने बजट में कुछ ऐसी जोजनाएं बनाई है जिससे हिंदुस्तान के जाती पर थाके बंधन को धीला करने का आउसर मिलेगा जब उनके आर्थिक चेतना परहेगी आर्थिक विकास होगा कब जब गाव में पैसा जागा तब गरीब के हाथ में रोजगार जागा तब उनकी आर्थिक उन्नती होगी तब तब कहीं जाके उनके जीवन में विकास होगा आपने सोचा कि गाव का विकास कैसे होगा क्या प् पर पाबंदी लगाते हुए डाक्टर लोहिया ने इसी लोग सब आमें बहुत करते हुए पंडित नेरू से कहा था मैं कुछ नहीं चाहता यह काम कर दो सारे लोगों के बड़े लोगों के खर्च पर सीमा लगा दो आए पर आमदनी पर नहीं खर्च पर सीमा लगाओ इसे अ डाक्टर लोहिया इसी सदन में कहें थे वो तो अगरवाल थे बनिया थे उनको क्या जरूरी थी इस बात को बोलने का लेकिन मैं कहता हूं कि हिंदुस्तान के गरीम निर्धन निर्वल और पिछडों का इस जुग में अगर एक मात राजनेतिक मसीहा पैदा को लिया तो डा हर खेत को पानी हराद को काम दिन द्यालू पाध्या जी ने कहा डाक्टर लोहिया ने कहा एक विघा खेत और एक गाय अपनी खेती अपनी राय हम तो यह लड़ते आ रहे हैं आरा जो सपना सकार हो रहा है इसलिए मैं आप से बिनम्र प्रार्थना करना चाहूंगा कि सवाल है द्रिष्टी का दिशा का और संकल्प का आपकी द्रिष्टी कुछ और थी अब द्रिष्टी बदली है हिंदुस्तान के गायों के गरीब पिछरे दल्कों ने मिलके कन्या कुमारी से कस्मीर्त काम रूप से द्वार का धाम तक इसासा अर्मान के साथ आपके सब्दों में जिनको आप अपने ओफिस के आगे चाय की दुकान खुलबा रहे थे वो चाय की बेचने वाला रेल के फुटपास पर पानी पिलाने वाला गरीम निर्धान जिनकी मा मजदूरनी का काम तरती थी ऐसे के बेटा को भारत का प्रधान मंत्री की कुर्शी पर पैठाया कि नो महिना में हो जागा आप नेता बोलते थे मैं सुन रहा था मुलाइम सिंगादर निये बोल लेहते मेरे साथी हैं बर्सों तक समाज बादी अंदोलन में नरे कि नो महिना में तो बच्चा पैदा हो जाता है वे ने कहां कितनी बे और ग्यानिक बात कर रहे है यह तो कितनी आप एग्यानिक बात बोल रहो है इस सरकार का नो महिना हुआ हो दस महिना हुआ अब क्या सोचते हो आप क्या सोचते हो इसलिए आप से मेरी बिनम्न प्रार्थना है कि संभलो अभी भी आप समग लिये अब बजट को क्या समझते हो मैं बिरप्पा मोईली सहाब नहीं हूँ मैं उन आकरों का जवाब दे रहा हूं कि आपने इतने दिन आकरे अभ हमको परहा रहे हैं आपने क्या आकरे परहे थे आपने आकरे परहे उन्हें सो यकावन में किसान थे 71.9% 211 आपका राज घटके हो गए 45.10 पॉइंट 26.08 पॉइंट किसान गाइब हो गए कहां गाइब हो गए कहीं नहीं गाइब हो गए खेतियर मजदूर थे 28.1 पॉइंट और वो घट करके हो गए 17.5 वो बढ़के 26.08 अध्यक्ष महदा जितना किसान गमा उत्रा खेतियर मज़ूर बनाया यह अकरे नहीं है क्या यह सच है कि नहीं तो आप बजट में आते रहो बड़े-बड़े अर्षास्त्री आए एक बिद्वान आया अर्षास के कहां से हरबर्ट बाले हमके कहां हरबर्ट हमने कहां आई देस को कर देगा हरबर्ट हरबर्ट बाला हरबर्ट करेगा हिंदूस्तान यह साथि चाहिए अर्ण जैटली के जैसे आब यह कहां गया बोलिए अगर यह चोध्री चरण सिंग हिंदूस्तान के जितने किरशी अर्थ ग्रामी नर्थ शास्त्री हुए जेसी कुमर अप्पा से लेके चोधरी चरण सिंग तक सब ने एक ही बात कहा खेती पर से जो जो भार भटेगा तो तो गाओं की उन्नती होगी किसान खुसाल होगा खेती पर से भार को कम करो आपने कम किया लेकिन हमको बनाया क्या अफिसर बनाते नोकरी देते उद्योग लगाते हाथ में काम देते साइकिल देते मोटर साइकिल पर चरवाते तब न समझते हम किसान थे हमको मजदूर बना दिया जुकी जोपरी में डाल दिया गंती जिंद की कीरे कि जिन्दी की जिने के लिए हमको रख दिया जो गाउं में बसने वाले थे वो बीड़ा सीदा समला साथ थे और घटके हो गए अरसर दमसलाफ जिरो आठ चोदा परसेंट गाउं के लोग गाइब होगे कहां गाइब होगे लाइब होके कहां गए आपके यहां दिल्ली में दिल्ली में फुटपात पर सोते हैं पेर के नीचे सोते हैं पेर के नीचे जनमते हैं बलते हैं बरते हैं पेर के नीचे साधी करते हैं होनी मून हैं वहीं फिरबच्चा पैदा करते हैं प्रहएं नीचे ही अपना पड़ी बशाते हैं हमारे बच्यक्त फुट्पास फुट्न कर्वाया गरीवी से मश्दूर किया। कुट्य के जैसे जिन eradusheen कर दिया। और उपर से आप बताते हैं कि हम आप तुम्हारे लिए क्या दे दिया, फूट सिकूरूटी दे दिया, फूट सिकूरूटी, दाना उप जावे, धान उप जावे हम, गेहूप जावे हम, अनाज उप जावे हम, महिनत करे हम, अहम को बस समझते हैं आप भिकमंगा, फूट सि अब बड़े बजट वाले और साच्टरी वाले हैं महीना में 1 kg चाबल खाके रहो एक आदमी 3 किलो गहुंंखाके रहो यह गरीबी का उपहास है हमारी निर्ध और गरीबी आउपहास है आओ ह्यू चाबल देते हैं एक महिना में ठाओ महींना में 26 रुपया जिसकी रोज की आमदनी आप कहते हूं गड़ी रेखा के नीचे है चावल के हूं बातेंगे 70% को क्या आखरा है आपका यही बजट बनाते थे न मैं उसी को कहता हूं यही आपका आखरा गरीबी चाबल गेहूं खाए 87% हमको कहो गरीबी कि रेखा के नीचे है 26% कविड़ा बाचे आखिन लेखा पंडित बाचे पोथिन लेखा हम तो आँख से जो देखते हैं वो बोल रहे हैं आपने क्या किया हम हम कम किये काते हैं किसान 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 बिरोधी है हिंदुस्तान म एक सो पचासी दसमला तू मिलियन हेक्टर खेती की जमीन थी और आपके राज में 2011-12 में 182 मिलियन हेक्टर हो गई यह जमीन कहां गई हम खा गए हमारे गांग के लोग खा गए कौन खा गए जो खाय हो लेकिन मैं इतना जानता हूं कि आपने हमारी जमीन खा गए और दूस जमीन में 26.28 गयर किर्षियोग भ्हुमी बढगी है किर्सियोग भ्हुमी आ हराश हुआ उल्टे बात कहीं कहीं पर निगाह पर निसाना ना कुछ मिले तो कुछ कही आतना लाकुछ मिले तक विरोधी का काम भी करना है तो आप अपने नेताओं को कहिए कि कुछ दिन हमारे पास आई 6 महिना ट्रेणिंग दे देंगे कि हम विरोधी थे तो क्या करते है कि अगए नातक भी करिए तो किसी डारेक्टर से सीख तो लिजिए जो गरीवी का डारेक्टर है उससे सीखे नहीं अगरीवी का नातक खेल रहे हैं एक गाह में नातक महनुमानगी का पाठ करने वाला नहीं आया उसने सोचा कि आज तो नातक नहीं होगा एक बहुत मोटा तगड़ा दुकान दार था उनको पकर लाया तू नातक कर के बल खारा रहना अजब खारा होके पाठ करने लगा तो रावन ने डाट के कहा कि कहा गया लाओ तो इसको वा कि अब तो जलके मरेंगे तो कहा हजूर हम तो हनमान जी नहीं है हम तो बनिया है अब दुफान चला रहे हैं वैसी ही आप नातक करिएगा इसलिए आप से मेरी ब इसको देखें डिशो दिश्टी जिसा जब तक आपके पास में दृष्टी नहीं बनेगी आप strips ठीक थी आप या कर रहते छलता है सब आप कह कि हम बीज़े आपका बजब उपकी चला आपकी अर्थ नहीं ती चली और we कि बिसंपदा समाजिक भी समता राजनेदिक भी समता प्रसासनिक कि क्या मैं पूछता हूं कि आपके किसी बजट से भी समह हिंगे शबदा करने के लिए कोई काम किया नहीं किया इसलिए हमारे गुरू डॉहा कहते थे कि हिंदुस्तान में जब तक जाती पर्था है और जब तक जाती पर्था का रोग रहेगा तब तक हिंदुस्तान का कल्यानी होगा भरस्टाचार के पीछे भी जाती पर्था है कोई मान्य प्रधान मंतरी बैठे हैं हिंदुस्तान के अंदर किसी को अगर चाहेंगे कुछ कर दे प्रधान मंतरी र उठाइए तो उसके जात खा ना जाने कहां से कहां सभी सभी जगह से लोग आ जाते हैं उसको बचाने के लिए जात पर हमला अगर किसी बैमान पर हमला है तो जात पर हमला किसी भरसाचारी पर हमला है तो माना जाता है जात पर हमला है इस जात को तोरने के लिए सबसे बड़ शुरू दिन थे सदन सहमत हो और आप ही सहमत हो तो प्रधान मंत्री जी से कहूं कि तुरत लागू करिए लेकिन इसमें सहमती का सवाल है राश्ट्रिय सहमती सदन की सहमती आपके सहमती सवारक्षर मेरा खतम कर दिजे लेकिन एक कर दिजे सरकारी नौकरी और सरकारी सेवा इ रहेगी जाती न रहेगा बांस न बजेगी बांसरी जातिया चूटेगी अंतर जातियता के कारण हिंदुस्तान में एक जाती बनेगी वह जाती बनेगी भारतिये वह जाती बनेगी मानब जाती इन जातियों के रेखा को तोड़िये इसके लिए अगर कर सकते हैं तो आप मिटा देंगे लेकिन न्यूंता मरद हिक्तम कि रेखाते और कर ना चाह बने संर्कार नरेंद्र मोदी जी खुटकी में कर देंगे तो इनका कुछ जाएगा ने पडि़्वार का जाएगा नवाल वच्छे का जाएगा किसी का कुछ पुश्नें भी गरने वाला है लेकिन चिलाने लगेंगे तो हम सो से कम नहाजार से जादा समाजबाद का यही तक आजा बरे समाजबाद की बात करते हैं मैं ज्यादा समय नहीं लूगा मैं इनको समाजबाद की बात अपनी गुरुब डाक्टर लोहिया की पर से सुना अब उतथा कथित समाजवादी हो गए हैं, समाजवादी तो रहे नहीं लेकिन तथा कथित हैं, आप मुझको कह देगे कि आप भाजपा में चले गए, मैं भाजपा में क्यों आओ, आपका ऐसे दल बने, इस दल के चुकरे हजार हुए, कोई यहां गिरे, कोई वहां गिरे, म कहां कहां तो और फिरता मैं चला आया भाजपा में, मैं भारत्य जनता पाटी के नेताओं को धन्यबाद देना चाता हूँ, कि हकुम देओन तीन वरस से जादे किसी पाटी को दूरस नहीं रहने दता था, आज बीस बरस से भारत्य जनता पाटी में अटाल अटी खड़ा ह है, इस बात को समझो, बाकरी में कहूंगा द्यक्षम हो दे, समाज बाद हर किसी से अंसिध्धान की तरह एक होता है थोक, एक होता है फुटकर, एक होता है सगुन, एक होता है निर्गुन, एक होता है सिध्धान, एक होता है कार्जकरम, समाज बाद से एक सिधी नीचे उत गौर करिएगा कौन-कौन बड़ाबरी आर्थिक बड़ाबरी समाजिक बड़ाबरी राजकिय बड़ाबरी धार्मिक बड़ाबरी उससे एक सिधी और निचे उत्रो तब उसके बाद आएगी सम्ता संपूर्ण सम्ता संभव सम्ता तब एक सिधी और निचे उत्रो तब अध धार्मिक बराबरी की भी बाते में की गई है अगर हम धार्मिक बराबरी पर जी समाप्त करेंगे अगर धार्मिक बराबरी पर मुझे कहा जाए तो मैं कहने लगो तो कितनी अपनी पीरा सुना दूंगा कि धार्मिक बराबरी इस देश में कैसी है उसके समंद में मैं ज्याद समझवे दो तरह का होता है, एक दास का समन्वे, एक स्वामी का समन्वे, मैं नहीं कहता, महान समाज भाधी अर्थ साष्डीं डाक्टर लुहिया ने इसी सदर्ण में 26 मार्ट शाष्बड को काता, गवर से सब्सक्राइं को सुनिये, समन्वे दो तरह का होता है एक दास का समन्वे, एक स्वामी का समन्वे पिछले हजार बरस के इतिहाद से हिंदुस्तान ने स्वामी का समन्वे नहीं सिखा वह एक दास का समन्वे रहा है मैं तो सिरी नरेंदर मोदी जिस सरकार से कहूंगा कि याजार साल से भारत 10 भाव से शांस्कृत समंधुतित संस्कृति संसर्ण में रहा है अगर वह स्वामी भातवता संस्कृत अना चाहता है तो क्या अपदाद है इसनले नशने कहा इस संस्द्रेमे में खाली परदेशीयों को ही दोस्त नहीं देता उनके सबब से जितने भी इतिहासकार हैं वे सबी जहर के जहर में बिलकुल घुल जाते हैं आज भारत के दो इतिहास के इस्कूल है ऐक डाक्टर ताराचन एक डाक्टर मजुमदार एक आओर है जो दोनों के दोनों इसी समद्व धारा के हैं विवित्ता धरा के हैं भारत क्या है उसको भूल कर भारत के जो विविनंग है उनकी तरफ निगा चली जाती है क्या बात करते हैं तो इससे मेरी बिनम्र प्रार्थना है सदन से अध्यक्ष बहुत है मैं हाजवर के प्रार्थना करता हूं सदन से भी और इस लोग सभा के चैन पिछरा दलित और नोजबान मिलके देश बनाओ आओ देश बनाएंगे और नरंद्र मोदी के परधान रहते हुए एक बार नहीं अगर हिंदुस्तान में आपने जितने दिन रहा एक बार में तो थोड़ी सी रेखाएं बनाई जाएगी दूसरे बार में मिठी डालेंगे ती से हाथ जोड़के प्रार्थना नोजबानों से करना चाहता हूँ आओ कदम में कदम मिलाओ मिलके हिंदुस्तान को बनाओ सफर समता लाएंगे आर्थिक समता समाजिक समता राजनीतिक समता अगर इन्होंने मुझको बारा रुपिया महिना पर जीमा भी जीवन भीमा कर दि अब 12 रुपिया साल 12 रुपिया साल एक रुपिया महीना तंबाकु का गुटका भी खाते हैं तो तीन रुपिया में मिलता है उसे भी सस्ता जीवन विमाई सरकार ने दे दिया गड़िवों को करेजा तो इसलिए फट रहा है करेजा में दर्द इसलिए है इन्होंने जो औ गाय के बग पसुपालन के लिए गड़ा के उत्थान के लिए जोजना इत्याजी-दी कई जोजना है क्या गिनाऊ हरी अनंत हरी कठान अन्त मुद्राब्यंक बनाये उसें और चोट काई वाले को खरजा देंगे चोटी काई वो चोटी काई गा तो गाहां वाला खरजा खा राश्टे ने मुना सर्वे के मुताविक देश में पास दसमला सत्तर करोर उद्यमी हैं इनमें 11 लाग करोर रुपे की पूजी लगी हुई है इनसे 12 करोर लोगों को रोजगार मिल ला है लेकिन इस शेत्र के उद्यम्यों को पूजी में कर्ज का हिस्सा केवल 4 फिस दी है फ़र्हई को लोहार को कुमार को हजाम को यह जो छोटे छोटे और हिंदुस्तान में पसा है अलshore पर जाति बनाया गया प्लीज गाओं के गरीबों के हाथ में रोजगार जाएगा ये गरीब बनेंगे पहलमान गरीब बनेंगे विद्वान गरीब बनेंगे बुधिमान गरीब के हाथ में जम ताकत आएगी तो आपके आगे सर्नम के अच्छामी नहीं होंगे ना फुट से क्रोटी खाएंगे ना मन्रेग खाएंगे हम अपने पसीना और पूरसार से अपनी कमाई से इस देश को बनाएंगे हम आपके भिक्मंगा बनके जीए हैं अब हम स्वाभिमान के साथ जिन्दा रहना चाहते हैं इसलिए मैं भारत के प्रधान मंत्री और वित्मंत्री को धन्यवाद देता हूं बहुत